ए जिंदगी आ बैठ कर कहीं चाय पीते हैं तो भी थक गई होगी हमें भगाते भगाते। जी हाँ दोस्तों, इस भागम भाग भरी लाइफ में कैसे हैं आप सब? होप you all well और होना भी चाहिए, क्योंकि सुबह तो वैसे ही दिन को एनर्जाइज कर देती है। सुबह खूबसूरत हो तो दिन यूं ही बन जाता है। पर एक बात है दोस्तों, जो है तो बड़ी इंपॉर्टेंट, पर हम सब इसके प्रति थोड़े लापरवाह से रहते हैं। यस, सेल्फ लव। पता है, कल मुझे किसी ने एक टास्क दिया और बोला close your eyes and think about five people जिन्हें आप जी जान से प्यार करते हैं। मैंने भी वैसा ही किया, पर जब मैंने वो पांच नाम उन्हें बताए ना, तो उन्होंने कहा इस लिस्ट में आप कहाँ हो? और सच में एक बारगी मुझे लगा कि मैं। और फिर उन्होंने कहा कि अगर आपके लिस्ट में आप नहीं हो तो it's time to introspect, because आपकी लाइफ में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आप होने चाहिए। अगर आप खुद से प्यार नहीं करते तो आप दूसरों को कैसे प्यार करेंगे? खुद खुश रहेंगे तभी तो दूसरों को खुशी देंगे, वरना आप लाइफ में हमेशा लैक फील करेंगे और दूसरों से ही प्यार की एक्सपेक्टेशन रखेंगे। तो प्लीज खुश रहिए, लाइफ को पॉजिटिवली लीजिए और मेरे साथ यानी आपकी दोस्त और इस प्रोग्राम की होस्ट अंजू के साथ एंजॉय कीजिए, अपने दिन को एनर्जाइज कीजिए इस मस्ती भरे ट्रैक के साथ जिसे आप सुन रहे हैं देश की वाणी आकाशवाणी पर number one show good morning Banaras में। इस मस्ती भरे ट्रैक को आप सुन रहे थे देश की वाणी आकाशवाणी पर number one show good morning Banaras में। और अब नजर डाल लेते हैं आज देश और दुनिया में क्या चल रहा है और हमारे शहर बनारस में क्या चल रहा है। तो आपको बता दें कि बाढ़ से बहुत सारे शहर परेशान हैं, बहुत सारे राज्य परेशान हैं, लेकिन हमारे बनारस में बाढ़ थोड़ी सी घटाव पर है, यानी गंगा माँ थोड़ी सी घटाव पर है। लेकिन ये समय बहुत ज्यादा सतर्क रहने का है, क्योंकि जब पानी घटता है ना तो बहुत सारी गंदगी छोड़ जाता है, मिट्टी छोड़ जाता है और ऐसे में बीमारियों का खतरा बना रहता है। तो केयरफुल रहिए। और आपको बता दें, ब्रिटेन की विदेश सचिव रही लिज ट्रस ने अपने प्रतिद्वंदी भारतीय मूल के ऋषि सुनक को जोरदार टक्कर देकर जीत हासिल की है और उन्हें ब्रिटेन के अगले प्रधानमंत्री के तौर पर नामित कर लिया गया है। टीचर्स डे कल था, हम सब ने अपने अपने टीचर्स को विश किया, उन्हें नमन किया, लेकिन एक चीज ये है कि हम पूरी जिंदगी और हर किसी एक से कुछ ना कुछ सीखते हैं, तो उन सब के प्रति हमारा सम्मान बरकरार रहना चाहिए। टीचर्स डे के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने घोषणा की है कि प्रधानमंत्री school for rising India scheme के तहत पूरे भारत में 14,500 स्कूल्स का डेवलपमेंट और अपग्रेडेशन किया जाएगा जो मॉडल स्कूल बनेंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये डिसाइड किया है कि दिल्ली स्थित राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ किया जाएगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा से राष्ट्रपति भवन तक की सड़क को कर्तव्य पथ के नाम से जाना जाएगा और आने वाले 8 सितंबर को सेंट्रल विस्टा एवेन्यू का भी उद्घाटन किया जाएगा। बनारस के हस्तशिल्पियों के लिए बहुत ही गौरव की बात है कि कछवा रोड के पूरे गांव निवासी प्यारेलाल मौर्य को हस्त निर्मित मिर्जापुर पंजादरी की उत्कृष्ट कलाकृति गजेंद्र मोक्ष के लिए 2019 के राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। और आपको बता दें इसकी लागत पौने तीन लाख है और ये देश की पहली ऐसी कलाकृति है जिसे पंजा विधि से तैयार किया गया है। खेलों की अगर बात करें तो एशिया कप टी ट्वेंटी 2022 में सुपर फोर का दूसरा मैच आज इंडिया खेलेगी श्रीलंका से और इस मैच में हम सब यही उम्मीद करेंगे कि इंडिया जीत जाए, क्योंकि अगर इंडिया जीत जाती है तो फाइनल के लिए इंडिया की राह आसान हो सकती है और हम सबको खुश होने का एक और मौका मिलेगा। यूएस ओपन में तेईसवीं वरीयता प्राप्त ऑस्ट्रेलिया खिलाड़ी निक किर्गियोस ने मेंस डबल में गत विजेता और वर्ल्ड के नंबर वन खिलाड़ी डेनिस मेदवेदेव को हराकर क्वार्टर फाइनल में जगह बनाई। ये थी देश दुनिया और शहर बनारस की बात। और अब आज यानी 6 सितंबर है, दिन मंगलवार है और आज के दिन की जो खास घटनाएं हैं उन पर हम एक नजर डाल लेते हैं। ये है समुद्र के रास्ते पृथ्वी का पूरा चक्कर लगाने वाला पहला जहाज विक्टोरिया आज ही के दिन पंद्रह सौ बावन में स्पेन लौटा था। अमेरिकी राज्य ओहियो के क्लीवलैंड में आज के ही दिन 1848 में राष्ट्रीय अश्वेत सम्मेलन हुआ था। उन्नीस सौ अट्ठावन में आज के ही दिन अमेरिका ने अटलांटिक सागर में परमाणु परीक्षण किया था, तो आज ही के दिन उन्नीस सौ अट्ठासी में सोवियत संघ ने भूमिगत परमाणु परीक्षण किया था। सन 2000 में आज के दिन यूएन सेक्रेटरी कोफी अन्नान द्वारा संयुक्त राष्ट्र सहस्राब्दी शिखर सम्मेलन का शुभारंभ किया गया था। 2008 में आज के ही दिन डी सुब्बाराव ने भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का कार्यभार संभाला था। आज के दिन अठारह सौ नवासी में कोलकाता में स्वतंत्रता सेनानी और बैरिस्टर सुभाष चंद्र बोस के छोटे भाई शरद चंद्र बोस का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ उनतीस में आज के दिन प्रसिद्ध फिल्म निर्माता यश जौहर का जन्म हुआ था, जिन्होंने धर्मा प्रोडक्शन एस्टेब्लिश किया था और इस प्रोडक्शन की पहली जबरदस्त फिल्म थी दोस्ताना। और आपको बता दें 1990 में संसद से पारित हुआ था प्रसार भारती विधेयक। खिलाड़ियों की बात करें तो आज के ही दिन उन्नीस में भारतीय वेट लिफ्टर लवप्रीत सिंह का जन्म हुआ था। लेकिन आज ही हम उनको भी याद करते हैं जिन्होंने अपने कार्यों से भारत के हरेक नागरिक के दिलों पर अपनी छाप छोड़ी। आज के दिन 2005 में परमवीर चक्र से सम्मानित भारतीय सैनिक मेजर धन सिंह थापा का निधन हुआ था। 1972 में सरोद वादक और संगीत के मैहर घराने की नींव रखने वाले कलाकार उस्ताद अलाउद्दीन खान भी हम सबको छोड़कर चले गए थे। 50 से 60 के दशक की ऑल इंडिया रेडियो में की गई उनकी रिकॉर्डिंग्स सबसे ज्यादा प्रसिद्ध हैं। ये थी आज के दिन की कुछ खास बातें। और अब जब संगीत की बात हुई है तो हमारा शहर बनारस संगीत के मामले में बहुत समृद्ध है। कबीर से कबीर चौरा और कबीर चौरा से पहले कबीर पंथ और हिंदुओं का मक्का बनने से भी पहले काशी ने जिस एक धर्म को जन्म दिया वो था संगीत। सांस्कृतिक और धार्मिक नगरी असल में आध्यात्मिक नगरी रही है। धर्म निरपेक्षता का बेहतरीन उदाहरण बनते हुए काशी ने सदैव ही एक धर्म को ऊपर रखा और वो है संगीत। इस धर्म के अनुयायी गुरु का गढ़ रहा है काशी और इन्होंने कभी संकट मोचन में संगीत धर्म का प्रचार प्रसार किया तो कभी महफिलों को संगीत से सजाया। बजड़े पर गंगा की लहरों के मध्य, घाटों पर, उस सकरी गली के मंदिर में, किसी के आंगन में, किसी की छत पर, यहाँ प्रेक्षागृहों से नहीं, गुदड़ी में से लाल और लालियां निकलते हैं। इस धर्म के साधकों ने काशी को बनाया है। कण कण में शंकर तो एक पहलू है, कण और हर क्षण में संगीत काशी में विद्यमान है। गंगा की आरती हो, पान का बीड़ा हो, कजरी की रात हो, कड़ाही में जलेबी हो, रंग भरी एकादशी हो, काशी ने हर चीज में संगीत को पिरोया है। वो ऐठन जो यहाँ के संगीतज्ञों कलाकारों में दिखती है वो चकित कर देने वाली है। जिस धर्म की स्थापना और प्रचार प्रसार पुरखे कर गए वो अब खून में रच बस गया है। फिर भले ही वो साल भर होली की राह जोहने वाले कलाकार हों या फिर गणेश चतुर्थी में अभंग गाने को व्याकुल कलाकार हों, हर एक ने संगीत को जिया है। यही तो है काशी का संगीत। रजा बनारस यही तो है।
बरसन लागे, बरसन लागे, बरसन लागे बदरिया रोम झूम के, बरसन लागी बदरिया रोम झूम के, बरसन लागी बदरिया रोम झूम के। हाँ रोम रोम झूम रोम झूम रोम झूम रोम झूम रूम झूम रूम झूम रूम झूम गे बरसन लागी बदरिया रूम झूम गे।
और आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे, आपसे मुलाकात होगी। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए और इजाजत दीजिए अपनी दोस्त अंजू को प्रोग्राम समाप्त करने की, क्योंकि आठ बजने वाले हैं। थोड़ी ही देर में आप सुनेंगे समारस।